एक लड़का था, वहाँ काफी गरीब था, उसके पास ना तो कुछ खाने को था और ना ही रहने को घर था, वहाँ अपने दोस्त के घर रहा करता था, उसने एक छोटी सी कमपनी में पैंटिंग का काम करना शुरू कर दिया, धीरे धीरे उसके पास काफी पैसे भी हो गए, बाद में वहाँ काफी धनी भी हो गया, लेकिन अभी भी उसके अंदर कुछ कमी का एहसास होता था, जब वहाँ छोटा था तभी उसके माता पिता इस दुनिया से चले गए थे, उसमें कभी प्रेम को नहीं जाना था, एक दिन जब वहाँ अपने किसी काम से बहार गया था तो उसे एक लड़की दिखी जो की काफी अच्छी और खूपसूरत थी, उसको देखते ही इस लड़की को उस लड़के से प्रेम हो गया, वहाँ काफी देर तक उस लड़के को देखती रही, कुछ देर बाद वहाँ चली गई, कुछ दिनों तक यहाँ लड़का उस लड़की को खोचता रहा लेकिन वहाँ लड़की न मिली, लेकिन नियती ने उस लड़की से इस लड़के को मिला दिया, वहाँ लड़की इस लड़के के घर काम की तलाश में आई थी, लड़के ने लड़की को तुरंद जब वहाँ लड़की इस लड़के से मिलने आई थी तो उस समय इस लड़के ने कुछ शब्द भी साफ से नहीं बोल पा रहा था, जिससे लड़की को लगा कि यहाँ लड़का गूंगा है। धीरे धीरे वहाँ लड़की इस लड़के पर काफी रहम खाने लगी। अब उसे इस लड़के के लाचारी पर प्यार होने लगा। लेकिन फिर वहाँ लड़की एक बात से डर कर पीछे हट जाती थी। इस लड़की के भी माता-पिता बचपन में ही मर चुके थे। इस लड़की को इसके चाचा ने पाला था और वह चाहता था। कि वह जब तक जिन्दा रहे यह लड़की उसके खाने और पीने का पैसा दे, लड़की का प्रेम हट से भी बाहर जाने लगा। लड़के के एक खासी पर भी वह लड़की दोड़े उस लड़के के पास पहुँच जाती थी। अब लड़का भी समझ गया कि इस लड़की को मुझसे प्रेम हो गया है। लड़का भी बहुत ज्यादा उस लड़की से प्रेम करता था। उसने पहले लड़की के बारे में सब कुछ पता किया. जब उसे सब पता चल गया तो वहां बहुत रोने लगा क्योंकि उसने गूंगे होने का जूट बोला था. अब वहां दिन रात रोने लगा. लड़की अपने सैलरी में से लड़के की इलाज करवाने को कहती थी. एक दिन सुबह ही उस लड़की को पता चला कि वहां लड़का हॉस्पिटल में भरती है. वहाँ दौरते हुए जब हॉस्पिटल में पहुची तो उसने देखा कि लड़का बेड़ पर बेहोश पड़ा है उसके आसपास काफी मशीन लगी हुए थी जब लड़की डौक्तर के पास पहुची तो वहाँ पर डौक्तर ने उसे बताया कि लड़का अब बोल नहीं सकता है उसने अपनी जीब को काटने की कोशिश की है इसके साथ ही उस डौक्तर ने उस लड़की को एक पत्र दिया उस पत्र में लिखा था, मैं एक काफी धनी लड़का हूँ, जिस घर में तुम काम करती हो, उस घर का मालिक मैं ही हूँ लेकिन इसके साथ ही मैंने तुम से एक बहुत बड़ा जुट बोला है, कि मैं एक गुंगा हूँ, अब इस जुट का प्रायशित करने के लिए मैं ऐसा काम करने जा रहा हूँ, इसके साथ ही तुम मेरे घर से मेरे मैनेजर से पैसो को लेकर अपने चाचा को दे देना और एक नई जिन्दगी की शुरुवात करना। अगर हो सके तो मुझे माफ कर देना तुम्हारा दोशी। इस पत्र को पढ़ने के बाद उस लड़की के आख आसू से भर आए। वह दौरते हुए डॉक्तर के पास गई और उसने डॉक्तर से बोली। जितना पैसा लगेगा हम देंगे। डॉक्तर सहाब आप इस लड़के को बचा लीजिए। उसके बाद उसने कसम खाई की जब तक वह लड़का बोलने नहीं लगता है तब तक वह कुछ नहीं खाएगी। भले ही वह मर क्यों न जाए। इधर डॉक्तर भी उस लड़के की इ इलाज कर रहे थे। बहुत इलाज के बाद अब लड़का बोलने लगा लेकिन वहाँ अपनी यादधाश्ट को खो गया। अब उसे कुछ भी नहीं याद था। अब इसके बाद लड़की ने उसके यादधाश्ट के लिए काफी कुछ किया। अब लड़के को अगर प्रेम सच्चा हो तो एक दिन जरूर रंग लाता ही है यही इन दोनों के साथ हुआ अब दोनों खुशी खुशी जिन्दगी बिताने लगे